नमस्ते प्यार भाई देखे गया बोलता है in how many years 800 रुपीज विल टार्न इन्टू 9261.10 पर एन। compounded per annum semi-annually ठीक है तो देखो 10% rate तो क्या दिया है? annually का दिया है, जबकि बोलता है semi-annually compound interest निकालना है तो rate of interest कितना हो जागा? इसका आधा हो जागा क्योंकि semi-annually rate of interest कितना हो जाता है? 5% तो 5% की fractional value कितने होती है? 1 by 20 ठीक है तो principal और amount का ratio क्या होगा? 20 रुपे पर एक रुपे का interest मिलेगा तो principal अगर 20 रुपे तो amount कितना हो जागा? 21 ठीक है और यह फाइनली बोलता है principal और amount का ratio वह कितना बोलता है? यह principal है 800 रुपीज और amount कितना है? 926.10 ठीक है ना? मैं decimal आटा रहो हैं आप इस decimal आटा तो है क्या हो जागा? एक गीरो यहां लग जाएगा ठीक है? यहां का ratio माटांगो तो एक गीरो यहां लग जाएगा तो यह ratio जागा 8009261 का तो गताव यह ratio कब बनेगा? जो मैं क्या करूंगा? तीन टाइम लिखंगा इसी को जैसे देखे 20 by 21 ठीक है 20 by 21 यह ratio तभी तो मिलेगा यह सब multiply कितना जाएगा? 8000 और यह multiply को कितना होगा? 9261 तो साब पता है चल लाए कितना है? त्री और यहां ट्री आफ्र यहां मिलना है कितने 1, 2, 3, कितने 3 आफ यहां किकी कंपाउंड़े न यह सेमिनवली है ठीक है ठीक होगा है तो हमको year, बताने तो year में 3 आफ यह कितने होते है? यह त्ली एपने आपको में एक लिंक दे रहा हूँ आदित रेंजेंसन की फ्री पीडियेस में वह आप कमेंट सेक्षन से लिंक से जा सकते हैं ठीक है